हेलो सुदेंस मेरा नाम विनीत पांडे और आप देख रहे हैं क्लास एट नाथ टूपाई क्लास बच्छो हम पढ़ने लिनियर एक्वेशन्स इन वन वेरेबल क्लास एट ओके बच्छो सो पीज नंबर 30 आप ओपन करोगे तो आपको सेक्शन 2.5 मिलेगा बच्छो आप दिए वीडियोस में ठीक और अब और कुछ complicated word problems आपको मिलेगे आपको की ज़ है अगर आपने पहले के इकशन 2विडियो नहीं देखे तो पेंड कॉमिंट बोलते हैं वहां रीट मोड़े क्लिक करोगे ना तो आपको NCRD का हर एक चाप्टर मिल जाएगा बहुत डिटेल में हर एक एक ग्जामपल को हर एक कोशन को हमने हां एकस्प्लेइन किया हुआ लिए और फिर भी अगर आपको किसी चैप्टर का लिंक नहीं मिलता है तो आप हमें वाट्सप भी कर सकते हैं ओके बच्चों वाट्चों वाट्चों नूमबर 12th class के वीडियो अपलोड किया आते हैं physics, chemistry and mathematics के हमने सुचा बच्चों क्यूं ना class 8 का mathematics का quality content त्यार किया जाए तो इस चैनल को सब्स्राइब कर लीचे और यहां पर आपको class 8 का mathematics का बहुत ही quality content बच्चों प्रवाइब किया जाता है चलिए हाई यह स्टार्ट करते हैं तुजग नमबर क्या होते हैं टुजग नम 허क्वाइब ुज … नम को बनाया कैसे जाता है मैं तो इक हमते टॉद प्लैस पर यहां सदिकिंए ौछओ जैसे की में ले तूजग नमबर आप बता चलो 30 yes, sir एक ईकड़ ना इस तर फीर या सर यविशिक ंसमें 3 विसी तरीक तो होता है ुट्राइजट के सो टू आपको बता रहा हूं की तूर बसकी नमबर टोंबर के बारे अधतनों यह सब्सक्तूने, सब्सक्राइब तो यह क्या आपका 10th place का डिजट है 10th place का डिजट है ठीक यूनिट प्लेस पे टू 10th place पे क्या है 3 इतना तो सब को पता होगा ठीक है चलो अब मेरा सवाल यह है कि बताओ ये नमबर कैसे बना होगा तो सचो ध्यान रखना हमेशा यूनिट प्लेस को बच्चों यूनिट प्लेस के डिजट को 1 से मल्टिप्लाई किया जाता है और 10th place के डिजट को 10 से मल्टिप्लाई कियाता है हमेशा और एड़ कर दो कि तो आपको ये नमबर मिल जाएगा चेक करिए 3 इंटू 10 30 और प्लस 2 इंटू 1 2 हमेशा आद रखिए यूनिट प्लेस के डिजट को 1 से यूनिट प्लेस पर 2 है 2 इंटू 1 करेंगे और प्लस 10th place के डिजट को 10 से मल्टिप्लाई करते हैं यानि कि 10 इंटू 3 करना है या 3 इंटू 10 करना है तो आपका नमबर आपको पता चल लाएगा ठीक जैसे कि मान लेजे हमने आपको पूछ होंगा ओके तो देहां देंगे 58 ये टू डिजट नमबर है यूनिट प्लेस पर क्या रहे एट और टेंस प्लेस पर क्या रहा है तो बच्छों अगर हम आपको पूछें ये नंबर कैसे बना होगा तो कुछ नहीं है एट इंटू 1 करेंगे और प्लस 5 इंटू 10 करेंगे यानिके यूनिट प्लेस पे जो डिजट है उसको वन से और टेंस प्लेस पे जो डिजट उसको 10 से मिल्टिप्लाई करेंगे 5 तेंस दोब को समया है घू बातो से वहां फैनिया अब ठीकर वेरिकुट अब ठीकर धियां से थे मिल्टिव मतिए इट इसका को है क्था है की अगर डिजट को हम क्या करने इंट्र चेंजब था इते को इंटरचेंज करने का मतलब होता है तब determine चेंजिंग इसका क्या मतलब होता है बच्छों इंटर चेंजिंग जा इंटर चेंजिंग डिजिट्स का मतलब होता है जो युनिट पे था उसको टेंज पर लिग दो जो टेंज पर है उसको एल बास खुछ नहीं two को 3 की दिनीष थ्री को डूला रेकर को फिन एक फिश्ट्रेकर 23 कभी कभी एक्जाम में बोलता है तुर क्रिफलेंञब कभी कभी बोलता है immersing the digit top internet unableigos तो एं इंट चेंजिक या फिर क्या बोल सकते आपको एक्जाम में reversing the digit. subscribe box frontlineergा ईसे एंगे आपको बोल सकते तो कॉपी नोट लगा ले न कि in the changing the Luego is it class mi gaming कैश्न थीधे टिशु तो ट्रिटी है वेट ना है तो ऑब आप अलाएघ्रायान सासुन अलाएड हो जब आप इंटर चेंज कर देते लिए हो तभी नंबर बनाने का वही च्ताइल है बुटर फूली सुना रिस घार और ने फिलेज़े को नेहारेमें चीजेशों से हैं तेके वेरी गुट अब देखो अब आईए बच्छों हम कोशन पढ़ते हैं अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूं सुनिए बच्छों जब भी आपको डिफर बोलेगा ठीक डिफर का मतलब डिफरेंस मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बच्छों डिफरेंस कभी भ बचेटए टू तो इनके जो डिफरेंस है थी और यूनिट लेंस है तो रह mercy थो तो मतलब वेड्य सुल को घिए मधने और तुझ अग्र। अब बताओ अब जो 23 वाना नमबर है थान्स नो तो इनके जो डिजट का डिफरेंस है इनके जो डिजट का डिफरेंस है और अगर आपने रिवर्स कर दिया डिजट को या इंटरचेंज कर दिया तभी इनके डिजट का डिफरेंस है न वह उतना ही आएगा जतना पहले आ रहा था चेक कर लो अब हम क्या करेंगे थ्री और टू का डिफरेंस निकालेंगे बच्चे बोलेंगे साथ टू और थी का क्यो निकाल रहे हो सार बच्चो सुनो आपको हमेशा बस बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करना है तो इनके पहले भी इनके डिजट्स क्या थे थ्री और टू अभी इनके डिजट्स क्या है थ्री और टू इन बस डिजट्स इंटरचेंज हुए बस और कुछ नहीं तो अभी भी अगरम डिफरेंस निक मैं बॉला है एक एस्टिक रखते हैं डंड को चाहें इधर रख दो और चाहें इस स्टिक को डंड को टू मीटर रख दू अभी भी डिफरेंस के तरी का दिफेरेंस ने ते मत वह नहीं होता है नहीं हो अबस बड़े वाले में से छोटे वाले को मैंस करते हमेशा यह याद रखी गाई जैसे की मानलो पत्चों यहां प्रचेंज कर दिया शुफ्टी एड़ नमपर ऐगा तो फिफ्टी एट के डिजिट्स कॉन कॉन है एक एक और फ़ाइड और फाइड फाइड का डिफरेंस कित शत्रे रहित न पर नमबर इंट चेंज ये आफटर कॉपी मेंおत लगाओ आफटर इंटर चेंज दर बिस तूसट सेन कोपी में रोट लगाई आफटर कॉपी में लोगाओ आफटर नटर रोगाएं इंटर चेंज इंग ध डिसी में अफ्र एंटर चेंजिंग देजिट्स डिफरेंस अब देजिट्स विल भी सेम डिफरेंस और दिजिट्स लो बी सेम ओके बच्छों दें ती सी बात हो गई इसको कॉपी में नोट लगा फिर कोशन करके दिखातें परशान नोट नोट लगाई है लगा लिया चलो अब आई अपना कोशन पढ़ते हैं और इसको सॉल्व करने की कोशिश हम करते हैं ठीक बच्छों चलिए अब कोशन करते हैं इतना कॉंसेप्ट क्लियर करने के बाद के रहा है कि यस कह रहा है इप देजिट्स आप इंटर चेंज तर रिजल्टिंग नमबर is added to original number we get 143 ठीक है और what can be the original number मैं कुछ लिखना भूल गया हूँ इस कोशन को मैंना दूरह लिख दिया है I'm very sorry ठीक इन्होंने बोला है बच्छों अचा हाँ ठीक है complete complete लिखा है I'm very sorry ठीक तो ध्यान सनो इसने जो बोला the digits of our two digit number differ by 3 मेरी बात ध्यान सनो हम क्या पढ़ ले है हम पढ़ने linear equation in one variable ठीक तो आपको एक ही variable का यूज करना है चाहे आप x का यूज कर लो चाहे ए का यूज कर लो चाहे ए का यूज कर लो चाहे बी का आपकी बुक में बी का यूज किया है मैं x का कर रहा हूँ ध्यान से सुनिए है हमने बोला क्या कि भाई देखो एक तो यूनिट प्लेस की डिजट होगी ठीक है और एक होगी क्या टेंस प्लेस की डिजट भाई टो डिजट नमबर है तो एक यूनिट प्लेस पर डिजट होगी एक टेंस पेस प्लेस तो माना की यूनिट पेस पर डिजट कितन भीले हो जो जाए बता हुप सब्सक्राइब हो सकता है कि नियुक्त एक से ठीक एक्स है तो तो टेंस प्लेस पर डिजिट एक्स प्लस थी तो होगी क्यों हो सर बच्चों दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए थ्री आ जाए यह दिखाते हैं यह बड़ा लग रहा हो गया और यह क्या हो गया इस्मॉलर हो गया ठीक हमने यहां पर यह जूम किया है कि यूनिट प्लेस यह से जैसे कि आपको 32 में दिखाई पड़ा था ना यूनिट पेस्पे टू था टू छोटा था और थी क्या था बड़ा था ठीक तो यह स्मॉलर है और यह क्या है लार्जर लार्जर डिजर्ट है ठीक अप सनूं इन दोनों का डिफरेंस क्या थ्री आ रहा है पहले चेक कर सटू लो ना चेक दो रहो से अगर हम इंश मैनस करेंगे तो क्या हृ घ्री अहीं देखो ऑग्रेंस फ्लेस की डिजIE क्या एक से एक स्ञाभी देक माइन परस्फिट परस हर समस्प क्या आसंचन सही फसोल। तो फस्व के आप एसा अजयम नहीं सकते थे द्सिक करना ऐसा क्या की यूनिट प्लेश पे और यूनिट सनिस्ट पे देंट मति सा उचाल यो टेनका पर देट Pacey ता युझा सुछ टेन डूर तो था क्या ऐसा भी तो होंका है अगर असाथ टुड सकता है अगर इस थर्टी टू को опять-गर सकरने सो तू आपटी थिए अगर दू यहाँ थीटा किया ऩॉटत इस फीड कर आट बसक्टे से जोया हुँ sucking अगर जा एम कर आगर सब्सक्र्स कर देड खीकर से बासन में आगी कि नहीं तो ये चीज़ है ओगे नौ अब धिहान दे हम यहां पर केस टू में यही सोचने जा रहे है कि माना की यूनिट पेस का डिजट बड़ा होता है और टेंस का छोटा होता है ठीक तो केस नूबर टू यह केस वन है केस वन होगे यह केस टू की जो यूनिट प्लेस का डिजट है ना इस बार उसको हम ग्रेटर रखेंगे और टेंस प्लेस को हम स्मॉलर रखेंगे तुमिन बाद हैं सुनू बच्चो यूनिट प्लेस अगर ग्रेटर है तो यूनिट प्लेस का डिजट को हमने एक है सब्रक्राइब कितना लेस जितना डिपरेंस एडोनों का कि अधिना 3 तो 10th place के डिजट को हम क्या मान सकते हैं कि अपकी नहीं मान सकते हैं मान सकते हैं क्यों सब्रहुएब करके दिखाऊँ हो पुर्षाण ौठी क्यों सब क्यों कि अगर हम में में डिफरंस निकाले तो का से निकालते हैं बढ़े याले में कुछ आलगा टो या सबिछली भार हम ने इस मेट हम रिगी सिस्वे एक सब्टूpox और यह ऑ श्रहर द्री 최aux और मैंसे देवर तो रिवर्स कर दोगे तो 23 मिलेगा अब यूनिट ग्रेटर हो जाया किसे 10 से तो वही हमने किया है ठीक हम सोच नहीं है यासा कि भाई ऐसा भी तो हो सकता है यूनिट प्लेस के डिजिक बड़ी हो और टेंस की क्या हो छोटी हो एक्स माइनस 3 जो है वो एक से छोटा होता है व बड़े में सब्सक्राइब करो डिफरेंस निकालो बड़ा एक से माइनस चोटा कहा एक सब्सक्राइब करो तो माइनस एक सब्सक्राइब करके दिखाऊँगा सबसे पहले केस नमबर वन से मैं आपको इस कोशन को करके दिखा रहा हूँ करेक्ट सो केस नमबर वन में सॉलीशन देखे कैसे लिखेंगे लेट दा लेट दा यूनिट्स प्लेस डिजिट बी एक्स बच्छों माना हमने कि यूनिट बेस का डिजिट कितना है एक से अब आपका और इसनल नमबर कैसे बनेगा सब्सक्राइब कापी में लिख लो मेरे को थोड़ी जगा चाहिए वीप केस बाद में कर गए इसको कॉपी में नोट कर लोगा इसाइड में केस तो अभी करके दिखाऊंगा अभी स्कूर अब कर रहा हूं मेरे को जगा चाहिए ओके अब बच्छे इंक बाद बताहिए तो और इसनल लंबर कैसे बने का और जनल लंबर बताया क्या होता है यसे 32 ए और रिवर्सिंग देट 23 इसको और बोलेंगे इसको 23 को क्या बोलेंगे नमबर विगेट वायर रिवर्सिंग देट ओके ती और जनल लंबर होता है अब ध्यान सब्सक्राइब नमबर बनाने का भी हमने आपको स्टाइल दिखाया था क्या करते थे याद करें हमने बोला था यूनिट प्लेस के डिजिट को वन से और प्लस टे कि तो इस तरीक कई से ठिकन नब 11 अडिसनल लंबर अपके सो औरिजिनल लंबर इस इक्वल्स टू कितना आगया 11 x plus 30 अप सुनों अप सुनों मेरी बात ध्यांत से कॉपी करो बताता हूँ कॉपी कर यह कर लिया चल तो ध्यान देंगे थोड़ा सा बच्वों यहां पर लिख लेते हैं और इसनल नंबर कितना बन के आगया यहां पर 11 x plus 30 11 x plus 30 ओके आप सो नो मेरी बात देंस यहां लाइन रोकरी अब हम आपको दिखा रहे है कि नंबर आफ्टर रिवर्सिंग देजिट या नंबर नंबर आफ्टर इंडर do students अगयर हम डजर देजेस को इंटरचेंज करें तो न्यूञाँ कितना बनेगा सोच्व बच्व यूख नमबर कितना बनेगा जभाहम डिसेज को इंटरचेंज करेंगे तो सुनो यूनान प्लेश और यह पार्ट रिया हो गई आपकी य smartest place Dec यानि कि X plus 3 को 1 से multiply करेंगे, so X plus 3 into 1 और plus 10th place के digit को 10 से multiply करेंगे, यानि कि 10 into X plus X plus 3 into 1, इसको 1 से, इसको 10 से दोनो को add कर देंगे, 10X, 10 into X, 10X और प्लस, बच्चो 1 into X होता है, X और प्लस 1 into 3, और सिम्पल सी बात, X plus 3 को 1 से करो को X plus 3 याएगा, नो 10X plus, 10X plus X कितना होता है, 11X, और प्लस में क्या बच्च गया, 3, तो यह आगया आपका new number after interchanging the digits, तो new number कितना आगया, 11X plus 3 आगया, ठीक है, अब कोश्चन पड़िये फिर से, कह रहाँ देजिट सार आफ और टो डिजिट नमबर इफर भाई 3, मतलब एक टो डिजिट नमबर उसके यहाँ आपको बताया, यहाँ भी देखे, थी से इट इफर कर रहे, यहाँ भी देखे, भी देखे, तो अब देखो, according to the question according to the question बच्छो क्या कह रहा है इभ दिजिट्स और इंटर चेंज जब डिजिट इंटर चेंज कर दी तो जो नया नंबर मिला है ना पड़ो दर जल्टिंग नंबर मतलब जो रिजल्टिंग नंबर मिला नया वाला इस अदेक्ट ठूड़ ओर जिबच अज les Mira specialinks नंबर को और जिए जमेल दाएड़ और जंबर करने पर क्या था है 143 मतलब सब्सकिंग को सुमने मिलता है 143 ठीक तब आप चेक कर लो नियू नुबर कितना आपका 11 x plus 3 so new number की जगा हमने लिखा 11 x plus 3 okay a plus original number कितना था बच्छो एवल 11 x plus 30 11 x plus 30 30 था दोनों का सम करने पर कितना रहा रहा देखो ये था new number ये है original number कितना आरांसर 143 ठेक अब इसको solve कर लो x की वेलू निकाल लो देखते हैं क्या होता है so 11 x plus 3 यहां प्लस है bracket open करोगे कोई sign नहीं change होगा विकास बाहर प्लस है 11 x plus 30 is equals to 143 ओगे बच्छो अब ध्यान दे 11 x plus 11 x add कितना हो जाएगा अब मेरे को थोड़ी से जगा चाहिए होगी students है यहां पर करता हूँ थोड़ा सावधान रहीएगा चोटा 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 लिखूंगा मैं 11 x plus 11 x कितना होता है 22 x यहीं पर कर देता हूँ 11 plus 11 22 और x आ जाएगा ठीक प्लस 30 plus 3 33 is equals to 143 अब नेक्स स्टेप में ये 33 को राइट है ट्रांस्पोर्स कर दोगे सो नेक्स स्टेप में आएगा 22 x is equals to बच्चो ध्यान से चेक करें 143 माइनस 33 हो जाएगा 143 माइनस 33 क्यों क्योंकि ये 33 प्लस का है उदर जाएगा तो माइनस हो जाएगा ठीक नौ अब यहां से आएगा 22 x is equals to हमाई 143 माइनस 33 कितना आएगा यहां पर करते हैं तो 143 माइनस 33 3-304 माइनस 3-110 तो यहां से आगया कितना 110 ओगे सुदेंस आई तिंग कुछ मिस्टेक हुआ है क्या 3-3 कितना होता है जीरो और 4-3 होता है बच्चो वन तो 100 कितना आ गया 100 कितना आ गया 110 आ गया ओके सो यहां पे शायद कुछ मिस्टेक हुई है क्या है क्या गेस कुछ मिस्टेक हुई है शायद लेग में चेक इट नहीं कोई मिस्टेक नियों बिलकूल साही है अगे नाओ अब 22 x क्या होता है 22 x 22 x is equals to 110 ना बच्चो एक में 22 multiply उदर जाएगा डिवाइट करेगा सो एक्स इस इक्वल्स टू 110 divided by 22 अब ध्यान देना बच्चो देखिए 11 का टेबल पड़ो 11 टूजा कितना होता है 22 और ध्यान देंगे बच्चे सभी 11 वन्जा 11 और ये वाला जीरो ऐसे या फिर आप सीधे परो 11 टूजा 22 और 11 टेंजा कितना होता है 110 11 से का टाएम 11 टेंजा बनेंट 11 टूजा 22 ना टू वन्जाट टू पर्ट टू फाइट नहों टैंट तो 5 अपन वन यानिके X की value कितनी आ गई 5 X की value बच्छों कितनी आ गई 5 okay now students copy में note करें फटाफट इतना वीडियो pause करके copy में note करें X की value कितनी आ गई 5 okay note करिये please note करिये students कर लिया अब ध्यान दे उसने हमसे क्या पूचा था उसने हमसे पूचा था what can be the original number original number क्या हो सकता है तो ध्यान से चेक करो बच्छो और इसनल लंबर क्या था आपका 11 X plus 30 था यानिक 11 X 11 X का मतलब 11 into X होता है तो 11 into X का value कितना है फाइव फाइव प्लस 30 30 तो बच्छो और इसनल लंबर जो हमारा क्या हो सकता है 85 वो सकता है ठीक बच्छो ताप NCRT देख लो आपका आंशर आया है the number is what 85 तो यहां पर हमारा आंशर क्या आया है first answer हमारा answer आया है दो नूमबर इस 85 थिए सो इसका एक और आंसर आ सकता है पता रहता थे वह नमबर 2 से आएगा और फिर आम आपको दिखाएंगे कि एस इंबर वन से जो अंसर आया एक्टी by वह भी कोशन में दी गई इडिचयन town को सेडिस्वाई करता है और केस तू में जो आंसर आएगा वो भी कोशन में दी गई लगी कंडिशन को सटे सवाई करेगा पहले वीडियो पॉसका कि इतना नोट करें वीडियो पॉसकर के नोट कर लीजे बच्चों चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि हमस से अंसर क्या Br similar to case सोंब डंसाक आशना कि 10 बलेस हम इस मार्य उनिट प्लेस को नस्पेस को ग्रेपर मानें किसा एंस प्लेस से एतिक है तो इससे में कैसे पपलए यंशे चोटा और आ तो चुंड हूग आपिए सक के डिजट को एकस लयूद तो तेंश सबीस को हो क्या मानना पढ़ेगा x-3 1 ना पढ़े गहसरो ठिक यह कहसे मिनकोदा था भी यह चोटा हो गया बदद लों टीच अब हैं से समोग यहां बर और और चुलनल नंबर कितना बने कहा और विशनल नंबर इनकोब सब्दा या यूनद एकन शू नमणाना मैं 10 x 10x plus minus 10 into 330. और plus x into 1, क्या होता है, x होता है. ठीक, अब ध्यान दें. ये 10 x है और plus, कितना है? X है, तो 11 x minus 30 आ गया. ये original number आ गया, ठीक, अब समो. अब new number कितना आएगा? जब हम क्या करेंगे? digits को interchange करेंगे. तो चेक करों. शॉंट ले क्या आएगा और टैंस प्लेस पे अमखा ध्यानSON गौला धियानती अन्य जा वॉटेंस पे टींच पर फाया जाएगा और युनियूर नूंबर कैसे बने 9 new number कैसे बनेगा कैसे पढ़ा है था बच्छों 10th place को 10 से multiply करते है याने कि 10 into x और प्लस unit place को 1 से so x minus 3 into 1 now 10 into x होगा 10x और प्लस 1 into x minus 3 x minus 3 हो जाएगा 10x plus x होता है 11x so 11x minus में आ गया 3 ठीक अब according to the question जो यह बोल रहा था वो हम follow करते हैं क्या बोला था उसने if the digits are interchange resulting number is added to the original number मतलब समझों digits interchange करने के बाद जो नया number आया है अगर इस new number को हम add करें यह new number है आपका 11x minus 3 अगर हम इसको क्या करें add करें किसमें original number में तो original number यह रहा आपका ठीक तो 11x minus 30 यह आपका new number यह आपका new number यह और ने दोनों को add करने पर कितना आता था 143 ओके ना उसको को solve करते हैं देखते कितना होता है यह ऐसे ही रहेगा 11x minus 3 प्लस प्लस से ब्रैकेट ओपन होगा कोई sign change नहीं होगा 11x minus 30 is equals to 143 नौ जहां से चेक करें बच्छो 11x plus 11x 22x minus 3 minus 30 to minus minus of that plus यहने कि 30 plus 3 33 sign लगेगा बड़े नुम्बर का तो 30 और 3 में बड़ा कौन है 30 तो मैंने साजाएगा ठीक इस इवाल स्टू 143 नौ अब चेक करो minus 33 को राइट में भेज़ देंगे ट्रांस पोर्स करेंगे तो 22x is equals to कितना होगा 143 minus 33 राइट में जाएगा सो प्लस 33 हो जाएगा नौ यहां से हो जाएगा आपके पास 22x is equals 2 बच्छो 143 plus 33 कितना होगा 3 plus 3 6 4 plus 3 7 यह होगी आपके पास 176 22x का मतलब 22 into x so x is equals 2 कितना हो जाएगा 176 अपॉन 22 ओके नो ध्यांदे 11 तू जा होता है 22 और 176 को 11 से डिवाइट करो यहां कर गदिक है 176 को 11 से करो कितना है 11 11 11 7 7 11 11 1 666 66 66 caonare ना कना एन विद्गेना रहां रहा तो 11 16 16 176 21 2 2 8 16 2 x is equals to 8 आगे यह यह लिजिए अगर X is equals to 8 आगे तो और इसनल लंबर कितना हो जाएगा वाइड ओर दिनल इनलम राज पना चिक्रू 11 x – 30 11 X का मतलब 11 into x – 30 so 11 into x 11 into x 11 into x तो 11 into 88 or 88 minus 30 88 minus 30 कितना होता है 58 ओक चेक कर लो ओके 58 मतलब समझो अब हमारा और जनल नमबर केस नंबर टू में आंसर क्या है केस नमबर टू के कॉर्डिंग हमारा अंसर क्या है कि दब और जनल नंबर इस नमबर इस 58 अब सुनो सर एक्जाम में कौन सा करें बच्चो सुनो इस question के दो answer है दór possible number is either 85 और 58 85 भी इसका correct answer है 58 भी इसका correct answer है क्यूं अभी आपको बताते हैं पहले इतना note करिए video pause करके इतना note करिए कर लिया चल अब देखो बच्चो केस नमबर वन से हमने answer क्या निकाला था कि okay the required number is 85 क्यों correct case number one को verify कर रहे है 85 बच्चो इसलिए खरेक्ट है विकॉज उसने बोला था कि digits का difference कितना होना चीथ तो इसके digit क्या है एक और 5 और 8 और 5 का difference कितना है एक त्रिए और फिर इसने हमें बोला कि अगर हम डिजिट्स को इंटरचेंज कर दें तो बताओ 85 में डिजिट्स को इंटरचेंज करोगे तो नियू नंबर किता बनेगा 58 अभी भी डिजिट्स का डिफरेंस कितना है तो यह ओरिजिनल नंबर था अगर हम रिवर्थ कर दें तो नंबर 58 बचेगा तो उसने बोला था कि जो न्यू नंबर आता है उसको अगर हम और इजिनल लंबर में एड करें तो आंसर कितना आना चाहिए तो इस तरीके से सारी कंडिशन साथ तो पहला अंसर यह हो सकता है और दूसरा पॉसिबल नंबर 58 भी हो सकता है तो आईए हम देखते हैं 58 क्यों हो सकता है तो दिहां से चेक करो 58 इस लिए हो सकता है क्योंकि 58 में जो यूनिट और 10 प्लेस के डिजिए उनका डिफरेंस कितन बन जाएगा कितना 85 अब चेक करो यह रहा न्यू नंबर आफ्टर इंटर चेंजिंग देजिट 85 आ गया तो जो न्यू नंबर है उसमें उठा के अगर हम क्या एड करें और इसनल नंबर को अगर हम एड करें तो आंसर कितना आना चाहिए 143 चेक कर लो 85 प्लेस 58 143 होता है तो इस तरीके से आप चाहें सक कwent से इससौर करके दिखा हैं अप चाहें सक किस तु से साल्फ करके दिखा आंसर दोंहीं करेक्ट हैं ठिक है तो उसने पूचल था what can be the original number original number क्या हो सकते है तो ठीक question ये था कि इनको पूछना चाहिए था what can be the original numbers original numbers क्या हो सकते है ये पूछना चाहिए था तो इसके दो answer है 85 is the correct and also 56 and 56 sorry 85 is correct and 58 is also correct अगर exam में यही question आया और उसने पूछा उसने पूछा what can be the original number नहीं लिखा उसने numbers लिख दिया numbers मतर प्लूरल कह रहा है ऐसे कितने number है तो आपको दोनों answer देने होंगे sir क्या हम दोनों बार solve करेंगे नहीं बेटा सुनो आप एक answer निकाल ले ना चाहे 85 निकाल ले ना तो दूसर नंबर 58 हो जाएगा या आपके इस टू से करो नंबर लोगा वो क्या हो जाएगा 85 के डिजिट्स को इंटरचेंज कर देना 58 माल लोगने केस टू से निकाला आपका ओरिजिनल नंबर 58 हा गया तो आप डिजिट्स को इंटरचेंज कर देना आपका सकेंड इस एस ओल्ड एस श्रिया तो अर्जू इस लगा हुआ है इस किसके लिए लगता है प्रिजेंट इंट्स के लिए है ना यानिकी प्रेजेंट टाइम की बात कर रहा है बच्छों तो ध्यान देयां पर देहां पर लगा यहँवा यहां पर अर्जुन एक टेवल बनाते यहां बात करते हैं प्रिजेंट एज की यह वाले रो में और इसके ऊपर वाले रो में हम बात करते हैं पास्ट की अगर कोई बात कर रहा होगा पास्ट की कि भी पास साल पहले क्या था या दस साल पहले क्या था ऐसा कुछ बोल रहा होगा और यहां पर हम बात करते हैं फ्यू अर्जुन की एच श्रिया की एच का टू टाइम से कब प्रिजेंट टाइम में है ओके पड़ो अर्जुन इस ट्वाइस एस ओल्ड एस श्रेया ठेकिन देखो क्या अर्जुन अर्जुन की जो प्रिजन टाइम में एज है अर्जुन इस का मतलब टू टॉ टू न्हीं कैसि आफे गजाना पीम लगाए शृया की पता चलेकि उसका डबल करो गे है तब हर देन की पता चलेकि तो इसका मतलब यह है कि आप को एकि श्रीया की एज अज्यूम करने चाहिए एकस या अर्जुन की शोचो तो अपनी कॉपी में लिखा लेड़ कि श्रिया स्ट प्रसेंट एज टू भी एक सी यह ठीक न तो किसको एक्स मानना है या आपको पता होना चाहिए किसको मनना श्रय हो क्यों जब टो लेड़ से की बच्चो श्रया की एच अपने क्या माना एक्स तो यहां पे X लिखेंगे इंटू में टू करेंगे दिको श्रया की एक्स एक्स आजी में कर वड़ी करो गी तो अर्जून की जा झाजाएगी यहांने कि अर्जुन जो present age है वो कितनी है 2x है तो हमने अपनी copy में लिखा Let us take Shriya's present age to be x year Okay the Arjun's present age would be 2x year इस table में fill कर दो Shriya की age कौनसी वाली present वाली Shriya की age कौनसी वाली present वाली कितनी है x years तो Arjun की कितनी हो जाएगी 2x year Shriya का 2 times Shriya की age x, x का 2 times 2x Arjun present time में 2x years का है अब आगे पढ़ते कॉश्शन केरा 5 years ago बच्चों जब भी लिखेगा 5 years ago तो इसका मतलब बोल रहा है कि पास्ट में चले जाओ पांस साल पहले पास्ट में जाना है आपको अगो का मतलब पास्ट में और जब भी लिखेगा क्या 5 years hence 5 years hence के बाद है आज के 5 साल के बाद यानिके future में चले जाओ हैंस लिखा होगा तो future में जाना है और अगो लिखा होगा तो पास्ट में जाना याद रखना ठीक अब एक बाद बताओ पास्ट में कैसे जाते हैं पास्ट साल पहले जाओगे तो आपकी एज कितनी होगी सो चो मानलो आज आप 12 years के ठीक है मानलो आप 12 years के तो पास्ट साल पहले आप कितने साल के थे 12 minus 5 करोगे ना यानि कि आप थे 7 years के प्रजेंट टाइम में जो एज़े जोती है अगर पास्ट टाइम में आपको जाना हो तो जितने यह पास्ट जाना है उतरह माइनस कर दो थीक फाइव एर्स अगो बोला है तो हमें पास्ट एज निकालने के लिए 5- करना पड़ेगा अर्जुन की एज में से भी 5- करेंगे पास साल पहले और पास साल पहले श्रिया की एज कितनी थी एकस माइनस 5 समझ में अगई अब हमें इस कोशन में फ्यूचर के बारे में कोई बात नहीं करी है तो हम यह वाले कॉलम को कट कर देते हैं यहां कुछ भी फिल नहीं करेंगे अब देखते हैं क्या कह रहा है कोशन पुड़ो कह रहा है फाइज एज एज वाज थ्री टाइम इस किसके लिए लगा हुआ है इस किसके लिए लड़कों के लिए है और लड़की के लिए हर लगता है ठीक है इसका मतलब बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है वो अर्जुन की ओके अर्जुन लड़के का नाम है ठीक ना तो इसका मतलब फाइब अगो अर्जुन एज वास थ्री टाइम्स श्रयास एज मतलब सम्झों पांस साल पहले अर्जुन की जो एस थी वो श्रया का फ्री टाइम्स थी ऐसा कोशन में बोल रहा है अब एक्वेशन कैसे बनेगी बास सम्झों देखो अग्रोडिंग टूद ऑफ्री अग्रोडिंग टूद अच्छों सबसे पहले तो धिहन ने उसने बात कपकी करें 5 यर्ज अगोगी ठीक तो अगॉडिंग टूशन है इंग लगाएं गयां फाइव इस अगो यानिक पांस साल पहले की बात कर रहा है वो पास्ट मेंटी पांस साल पहले क्या था वक्रीट एट वर्ओस 3 तरीप ट्रीट चाइज हीस मतलब आर्जों यानि कैबछों पास साल पहले जो अरजेंग की एस थी कई अर्जीन्स पेजर वास थी नाइम्स में सच्रिया ज ये सी अपसे स्टेमें ट Sono एस-स टीमेन गडिक आप लिक तो अभी त की भाता हूं वॉस का मतलब होता है इक वां इसका मतलबु मित लिख आर ऺिंगत कि रूख़ो और यह च्वेर की बात कर रहा है मतलब जितनी भी एज्टेकर पहले वाले लेनिए पहले वाली लेंगे के प्रदेंट एज के बारे में बात नहीं कर रहा हैं फाइवियरे अगू अरुण वस्त्री टेंज एस श्रीया चेश ऑगे तो अरुण की यहां फिल करेंगे पांस साल पहले वाली, कितनी थी, 2x-5, तो अर्जुन की एज थी कितनी, 2x-5, was का मतलब equal to, 3 का मतलब number 3, और times का मतलब into होता है, और यहां फिल करेंगे श्रिया की एज, कौन सी वाली, past वाली, तो श्रिया की past में एज कितनी थी, x-5, ये लो equation बन गई, चेक कर ली चे, अर् अगर 3 से multiply करोगे, तो आपको अर्जुन की age मिल जाएगे, okay, समझ में आगई पार, ठीक है, very good, अब, times का मतलब into होता है, मैं इसको solve करेंगे, ये हो जागा कितना, 2x-5 is equals to, 3 into x, दो 3 जाके, यहां भी multiply करेंगा, so 3 into x, 3x, और फिर माइनस लगाएंगे, और 3 जाके, second time में multiply करेंगा, 35,000 हो जाएगा, कितना, 15, जिक, अब, क्या करेंगे, बच्छो, नमबर्स को, नमबर्स के पास, वेरेबल को, वेरेबल के पास, सबसे पहले, माइनस 5 को, राइट में, बेस देंगे, so, यहां से आएगा, 2x, बचेगा, left में, is equals to, क्या होगा, 3x-15, और, माइनस 5, राइट में जाएगा, so, प्लस 5 आएगा, ठीक, अब, यहां से क्या हो जाएगा, चेक करो, 2x is equals to, यह हो गया, 3x, माइनस, प्लस, माइनस, साइन, लगेगा, किसका बड़े नमबर का, ओके, तो, 15, माइनस 5 होता है, 10, लेकिन, साइन, लगेगा, बड़े नमबर का, माइ बच्छो, चेक कर यह क्या हो जाएगा, 2x, और 3x, लेफ में आएगा, 2x के पास, तो, माइनस, 3x हो जाएगा, और राइट है, कितना बच्छे का, माइनस, 10, इसमें कोई कन्फियूजन तो नहीं है, बच्छो, चेक कर लीचे, 3x के आगे, कोई साइन नहीं है, मतलब प्लस है, लेफ्ट में आएगा, तो क्या हो जाएगा, माइनस, हैना, तो 2x, माइनस, 3x, is equals to what, 10, मतलिक देना बच्छो, माइनस, 10, बचा हुआ हुआ है, okay, now, अभी बाद बताओ, 2x, माइनस, 3x, कितना होता है, 2x क्या कोई साइन नहीं, प्लस एजूम करेंगे, प्लस माइनस, क लगेगा, बड़े नमबर का, तो 3-2 लिखेंगे, 1 और x, और 2, 2 और 3 में बड़ा कौन है, 3, 3 क्या आगे, माइनस, 1x आ जाएगा, is equals to minus 10, अब फनो, बच्छो, 1 तो लिखा नहीं जाता है, भाई, 1x का मतलब, x होता है, ठीक तो, next step में हम क्या करेंगे, x को ऐसे, लेकिन, माइनस भूल मत जाना, माइनस x is equals to minus 10, कभी भी आपको ऐसा लिखाई, दिखाई पड़े बच्छो, कि minus x is equals to minus 10, तो minus a minus काट देना, x is equals to 10, अगर आता, minus x is equals to minus 5, तो minus minus कर जाएगा, x5 बाद जाएगा, समझगे न, इस तरीके से, तो, minus a minus cancel, और x की value कितनी आ गई, 10 years, अब सुनो, question क्या पूचा था, find their present ages, उनकी present time में age कितनी कितनी है, आपको बताना था, तो चेक कर लो, x की value 10 है, और x क्या था, श्रिया की age थी, यानि कि श्रिया की present age कितनी है, 10 years, तो हम answer लिख रहे है, देखो कैसे लिखेंगे, copy में answer, हम लिखेंगे, यह answer है, ठीक, इस, x year थी न, x की जगा 10 लिख देंगे, ठीक, तो श्रिया की present age 10 year है, और अर्जुन की कितनी हो जाएगी, यहां से चेक करूँ, टेबल से, अर्जुन की present age कितनी थी, 2x, 2x का मतलब 2 x, यानि कि 2 x की value कितनी, 10 to 10s are 20, होगे, तो answer में लिखेंगे, अर्जूस प्रेजूस age is what? 2 x x, 2 x 10, 20 years, यह आपका answer, यह लिज, तो present time में Shreya 10 year किये, और अर्जुन प्रेजूस प्रेजन टाइम में 20 year किये, एक चीज़ और देखाऊ, answer verification कराऊ, देखाऊ, answer verification, कहां करे, अगर पास साल पहले, आप अर्जून की age निकालो, और श्रया की निकालो, श्रया की कालो, श्रया की कैसा हाईगी, x-5 x value 10, 10-5, यानिक श्रया पास साल पहले पास साल के थी, और अर्जून कितने का था, 2 x x की वालो कितनी, 10 to 10 to 20, 20 minus 5 15, check कर लो बच्छो, अर्जून की 15 क्या होता है, 5 x 5, 3 x 15, तो श्रया की एच जो 5 साल पहले थी, उसका अगरम 3 x कर दे, यहने के 5 का गरहां, 3 x कर दे, तो हमें क्या मिलती, अर्जून की age मिल जाती है, ठीक, तो बैर हाल, यह सब बस वेरिफाई करने के लिए मैं आपको बताया है, कि आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, okay students, now students, जो exercise 2.4 का solution है, वो end screen पे आ रहा होगा, और जाते जाते comment section में जो pen comment है, उसको चेक करना ना भूले, मिलते हैं, next video में तब तक के लिए पढ़ते रहे, बढ़ते रहे, all the best.